तो पिताजी हमारे School jate hai ना, इसलिए उन्हें आज टिफ़िन में मैंने चाउमीन बना के दिया था। अरे ऐसे वैसे नहीं, पिताजी हमारे स्कूल टीचर हैं इसलिए School jate hai. तो पहले गर्म पानी में थोड़ा सा तेल डाल लेंगे, फिर इसके बाद इसमें 8 से 10 सोया चंक्स डाल देंगे और 1 से 2 मिनट के लिए कुक कर लेंगे। उसके बाद इसमें जाएगा चाउमीन और इसे 7 से 8 मिनट के लिए दोबारा कुक कर लेंगे। अब 7 से 8 मिनट बाद इन्हें निकाल लेंगे और अच्छे से ठंडे पानी से धो के साइड में रख देंगे। अब सब्जियों में मैंने यहाँ पर लिया है कैबेज, कैप्सिकम, गाजर, ग्रीन बीन्स, एक टमाटर और 2 मीडियम साइज़ के प्याज। आप चाहे तो और भी सब्जियाँ ले सकते हैं, आपकी मर्जी। अब गरम तेल में चॉप्ड किया हुआ अदरक, लहसुन और हरी मिर्च डाल के थोड़ी देर के लिए कुक कर लेंगे ताकि इनका कच्चापन खत्म हो जाए। फिर इसमें चॉप्ड किया हुआ प्याज डाल देंगे और थोड़ी देर के लिए कुक कर लेंगे। अब इसमें हमारे सारे सब्जियों को डाल देंगे और इन्हें हाई फ्लेम में दोबारा से कुक कर लेंगे। लेकिन ध्यान रहे, हमें सब्जियों को ओवर कुक नहीं करना है। फिर इसमें जाएगा स्वाद अनुसार नमक और बॉईल किया हुआ सोया चंक्स। मैं वापस से बोल रहा हूँ, आप चाउमीन में सोया चंक्स डाल के देखिएगा, आपको गजब का स्वाद आएगा। अब सॉस में मैंने यहाँ पर डाला है टोमेटो केचप और सोया सॉस। तो मार्केट से मैंने आज ही ये schezwanchutney का बॉटल खरीद के लाया था और मुझे इसके साथ 10 रुपये वाला पैकेट फ्री में मिला। और भला फ्री का चीज़ कोई छोड़ता है क्या, तो आज इसे ही इस्तेमाल कर लेते हैं। तो अब सारे सॉसेस को इन सब्जियों के मिक्स में अच्छे से मिला लेंगे। तो अब इसमें जाएगा बॉईल किया हुआ चाउमीन और चाउमीन के पैकेट में जो पैकेट मसाला मिलता है उसे भी काट के डाल देंगे। अब सबको अच्छे से मिला लेंगे और 3 से 4 मिनट के लिए हाई फ्लेम पे कुक कर लेंगे। तो हमारा चाउमीन एकदम रेडी है, अब इसे निकाल लेंगे। तो चलिए इसे टिफिन में पैक कर लेते हैं। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिएगा। Thank you.